Hello and welcome दोस्ता स्वागत आप सभी का हमारे चैनल टेख याद होगा Hello and welcome दोस्ता स्वागत आप सभी का हमारे चैनल टेख कन्वेयर पे जहां टेकनोलिजी को आप तक कन्वेई करना सिर्फ हमारे जब दारी है So जी हाँ guys आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Realme के नए प्रोडक्स के बारे में तो जैसे की दोस्तों आपको अगर नहीं पता हो तो कल यानि की 25 तारीक को Realme का था लाउंच वेंड और Realme ने अपने 4 नए प्रोडक्स लाउंच की है So जैसे की दोस्तों आपको बता दू इन 4 प्रोडक्स में थे 2 Realme के स्मार्टफोन, एक एडवेंचरस बैग और जी हाँ Realme Buds की भाई दिल आ गया So guys आज इस वीडियो में हम बात करने वाले है Realme के स्मार्टफोन के बारे में सारे बड़िया फीचर्स है सारी चीज़ा आपको बताने वाला हो इंक्लूडिग प्राइस कब फोन सेल पर जाने वाला है सारी चीज़े में अन्वील करने वाला हो इस वीडियो में कि हमारे लेटेंस वीडियो के अप्डेट आप तक सबसे पहले पहुच सके अगर बात करो डिस्प्ले की तो यहाँ पर हमें Realme X3 और Realme X3 Super Zoom में 6.6 इंच का Full HD Plus Ultra Smooth Display देखने मिलता है बात करूगा है अगर पिक्सल की तो यहाँ पर हमें 1080 x 2400 पिक्सल का सपोर्ट भी देखने मिलता है और रही बात यहाँ पर Realme X3 और Realme X3 Super Zoom के डिस्प्ले में हमें देखने मिलता है Corning Gorilla Glass 5 का सपोर्ट तो यहाँ दूस्तों मतलब डिस्प्ले काफी रफ एंड टफ होने वाला है वित अब बटरी स्मूद एक्स्पीरेंस होगा हमें कहीं भी लागेंस का इशू नहीं होने वाला है जैसे कि आपको पता ही होगा 865 इस दे लेटेस्ट प्रोसेशर फॉम प्रोसेशर प्रोसेशर और काफी बढ़िया प्रोसेशर है जो हमें फ्लेक्शिप फोन में देखने मिलता है बट गाइस इस प्राइस पॉइंट पर ये प्रोसेशर यूस किया है तो थाम्स अप्रोसेशर यूस करना काफी बढ़िया बात है जूकि हमें हर मैंनुफेक्श्रेंस की तरफ से देखने नहीं मिलती है एंड गाइस लेगिनेस तो भूली जाओ रहम आउर स्टोरीज के अगर बात करी बात करूं दोनों फोन के वेरिंट्स की तो यहां पर रियल्मी एक्स तरी का बेस्ट में देखने मिलता है विद अगर बात करूं के हाईर विरिंट की तो यहां पर हमें 8GB विद वीदेखने मिलता है तो यहां पर रियल्मी एक्स 3 में सिर्ख राम मेलेज्मेंट का फॉर्ण के बात करूं तो यहां पर हमें 12GB विदेखने मिलता है बैटरी हर स्मार्टफोन की जान होती है जी यहां दोस्तों बैटरी ही एक ऐसा कंपोनेट होता है जो पूरे स्मार्टफोन को पावर सप्लाइ करता है and guys Realme X3 and Realme X3 SuperZoom के case में यहां पर हमें 4200 mAh की बैटरी दिखने मिलती है जहां पर Realme यह भी claim करता है कि हम phone को 0200 charge कर सकते है within 55 minutes so guys काफी बढ़िया बात है कि आपको इस price point पर 30W का fast charging का support मिलता है out of the box जो कि guys आजकल काफी manufacturers यह भी provide नहीं कर पा रहे है although उनकी phones काफी महंगे होते है अब guys अब बात करने बाले हैं इन दोनों phone के highlighted features के बारे में हमें काफी ज्यादा similarities देखने मिलती है दोनों ही phone में 64 Megapixel का primary sensor देखने मिलता है वहीं अगर मैं बात करूं ultra wide lens की तो guys दोनों ही phone में 8 Megapixel का ultra wide sensor देखने मिलता है with a field of view of 119 degrees अगर बात करूं तीसरी lens की तो यहां पर हमें दोनों phones में 2 Megapixel का macro lens का support देखने मिलता है बड़ गाइस 4th lens जो होने वाली है वो दोनों ही phone में अलग है बात करूं Realme X3 के बारे में तो यहां पर हमें 12 Megapixel का telephoto lens देखने मिलता है एंगाइस रही बात picture quality की तो यहां पर आप काफी बढ़िया image क्लिक कर सकते है even though in a dark mode यहां पर night mode का भी support देखने मिलता है AI mode का support देखने मिलता है और काफी बढ़िया features हमें देखने मिलते है एंगाइस telephoto lens और periscopic lens से भी हम काफी बढ़िया images क्लिक कर सकते है even though with a 2x and 5x optical zoom एंगाइस अगर front camera की बात करें तो दोनों ही phone में हमें dual camera lens का support देखने मिलता है यहां दोस्तों यह काफी वियर्ड लगा मुझे इन डिस्प्लेइस finger print scanner में देखने नहीं मिलता है अगर बात करें तो यहां पर realme x3 और realme x3 super zoom दोनों ही phone हमें दो colors में देखने मिल सकते है अगर मैं बात करो realme x3 के base variant के बारे में जो कि है 6GB RAM और 128GB of memory जो कि आप खरीच सकते है मात्र 24999 में वही अगर मैं बात करो इस phone के higher variant की जो की होने वाला है with 8GB RAM और 128GB of memory जो कि आप purchase कर सकते है with a 25999 मात्र 1000 का difference है and that too और RAM management में difference देखने मिलता है storage आपका same रहता है वही अगर मैं बात करो realme x3 super zoom के बारे में तो realme x3 super zoom का base variant आपको देखने मिल सकता है with 8GB RAM और 128GB of memory जो कि प्राइस है with a 27999 वही अगर मैं बात करो इस phone के higher variant की जो कि आता है with a 12GB of RAM and 256GB of memory जो कि आप purchase कर सकते है with a price of 32999 online so guys अगर आप बेस अपर हो और अगर आपको इस phone को प्रीबुक कर रहा है तो guys वह भी पॉसिबल है prebooking already started है नहीं तो guys आप इस phone को directly purchase कर सकते हैं on 30th June on Flipkart and realme official website जब इसकी first life sale होने वाली है overall अगर इस phone के बारे में बात करें तो यहां पर काफी बढ़िया product realme की तरफ से में देखने मिलता है जहां पर एक powerful snapdragon का सब्सक्राइब देखने मिलता है quad camera setup का support देखने मिलता है 6.6 inch की ultra smooth display देखने मिलती है but a 120hz refresh rate guys इस price point में आपको इससे जादा क्या चाहिए तो अगर आप realme के fan है और आपका price budget 25-30K है so I would strongly recommend you with the realme x3 and realme x3 super zoom guys बहुत ही बढ़िया phone है with a very good price point so चलिए दोस्तों यह थे मेरे first impression और overview इस phone के बारे में अगर वीडियो पसंद आई यह तो वीडियो को like ज़रूर करेगा वीडियो को share भी करेगा और मारे चैनल पर पहली बार आ रहे हो guys तो चैनल को subscribe करना ना भूले मिलता हूँ दोस्तों आपसे एक नई वीडियो के साथ till then keep smiling and be safe